हेलो दोस्तों, this is Karishma Chauhan, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं त्योहारों की जान। यहाँ पे बनाएंगे हम यहाँ पे एकदम बाज़ार में जो हलवाई स्टाइल मिलते हैं ना पेड़े, वो आज बनाने वाले हैं हम घर पर। तो एक बार मेरे कहने पर त्यौहार का दिन है, ज़रूर से बनाएं और जो भी मेहमान आए उनको ज़रूर से आप ये पेड़े खिलाएं। और अगर नॉर्मल दिनों में भी बनाने का मन करे ना तो भी ज़रूर से बनाएं और भगवान के भोग के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए ना, इसको बनाने का प्रोसेस बहुत ज़्यादा सिंपल है और ना ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और INGREDIENTS तो कुछ चाहिए भी नहीं इसको बनाने के लिए, बस एक ही चीज़ चाहिए, वो है आपका पेशेंस। तो इसको बनाते बनाते आप अपना पेशेंस लेवल टेस्ट भी कर सकते हैं कि कितना हाई है और कितना लो। तो सबसे पहले एक के जी फुल फैट milk को हमें कढ़ाई में डालना है और उसको ना लगातार चलाते रहना है, चलाते रहना है, चलाते रहना है। आपको एक बात का ज़रूर से ध्यान रखना है कि आपको एक मिनट से ज़्यादा यहाँ पे छोड़ना नहीं है, क्योंकि या तो आपका दूध उबल जाएगा या फिर आपका दूध नीचे तले में बैठने लग जाएगा। इसलिए आप ये गलती बिल्कुल भी ना करें। पिछली बार जब मैंने यहाँ पे वीडियो शूट नहीं कर रही थी, एक बार मैंने बनाए थे तो मैंने यहाँ पे ना किसी से बात करने लग गई थी फ़ोन पर और मैं इसको भूल गई थी, तो एक मिनट के अंदर अंदर ही मेरा दूध नीचे तले में चिपकने लग गया। तो इस बात का ज़रूर से ध्यान रखें कि आपको दूध को अकेला नहीं छोड़ना है और दूध को यहाँ पे चलाते हुए चलाते हुए कम कर लेना है। जब दूध आधा रह जाए तो उसमें मिठास ऐड करनी है। यहाँ पे हम डालेंगे आधा कप के करीब Sugar. Sugar डालकर आपको अच्छे से मिक्स करना है। तो एक के जी दूध हमारा आधा किलो से भी कम का रह गया है। तो अब हमारी चीनी भी अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब ना स्वाद को और इंक्रीज़ करने के लिए हम डालेंगे इलायची। तो अगर आपको इलायची डालनी हो तो डालें, बिल्कुल ऑप्शनल, नहीं तो आप रहने भी दे सकते हैं। दूध को हमें तब तक चलाना है जब तक कि दूध का हिस्सा है वो सौ प्रतिशत से दस प्रतिशत ना रह जाए। इतना लगातार दूध चलाते रहना है। लास्ट में आप देखेंगे कि दूध तो कम रह गया, एकदम गाढ़ा हो गया है, लेकिन एकदम वो जो थिक हमें कंसिस्टेंसी चाहिए वो वाली नहीं मिली। तो अगर आपको दूध दस परसेंट रह जाना, उस स्टेज पे आपको एक चम्मच के करीब गाय का देसी घी ऐड करना है और लगातार और चलाना है हमें पाँच से सात मिनट के लिए। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि पहले के मुकाबले और ज़्यादा गाढ़ा हो गया, बस पाँच परसेंट रह गया है। तो उस स्टेज पर गैस बंद करें और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दें। जब आपका यहाँ पे दूध एकदम गाढ़ा हो जाए तो मैंने यहाँ पे पंद्रह मिनट के लिए इसे अलग रख दिया था और पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे ये जो दूध है वो कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। आटे की तरह हम इसे गूंथ सकते हैं, इस लेवल तक आ गया है। तो बस हाथों को चिकना करें, थोड़ा सा घी लगाएं एक बार अच्छे से और यहाँ पे हमारे दूध को मसल ले। क्या आपको देखकर लग रहा है कि हमने ये दूध से बनाया, ये हमारा दूध है जिसे हम मसल रहे हैं? नहीं ना। तो आपका भी दूध इस स्टेज पे आ जाए तब तक आपको लगातार चलाते रहना है। तो अब ना इसे दस मिनट के लिए हम फ्रीज़ में रख देते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखना। किसी प्लास्टिक में या फिर बटर पेपर में आप रैप करके रख सकते हैं। तो दस मिनट के बाद हम हमारे दूध को निकालते हैं और बस एक बार इसे अंगुली या फिर हाथ से ना इसे अच्छे से मसल लेते हैं। तो बस दस मिनट में हमारा दूध पहले के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा सेट हो गया है। तो अब इसके बनाते हैं हम यहाँ पे पेड़े, लेकिन पेड़े बनाने से पहले ना हम इसे एक बार और अच्छे से हाथों में घी लगा के मसल लेंगे। तो अच्छे से मसलें, अच्छे से जब तक कि आपको लगे कि अब पेड़े बनाने जितना हमारा यहाँ पे दूध सॉफ्ट हो गया तब तक अच्छे से मसलें। और उसके बाद थोड़ी सी लोई लें और उसको गोल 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 करें, पेड़े का शेप दें और बस हाथों को थोड़ा सा अंगूठे को थोड़ा सा प्रेस करें और बस बाहर वाले पेड़े यहाँ पे घर पर बनकर तैयार है। तो यहाँ पे आपको फटाफट से फटाफट से सारे के सारे पेड़े बना लेने हैं। तो जब भी आपके घर मेहमान आए या फिर छोटे बच्चे आए खासकर, तो उनको ये वाले पेड़े ज़रूर से दे बनाकर हाथ से, वो खाकर बहुत ज़्यादा खुश होंगे। और सबसे बड़ी बात कि कोई विश्वास ही नहीं करेगा कि आपने ना ये पेड़े घर पर बनाई है, इतने ज़्यादा लजीज और स्वादिष्ट यहाँ पर पेड़े बनेंगे। तो अब हमारे सारे के सारे पेड़े बन गए हैं, तो इनको बाज़ार जैसा डेकोरेशन करना तो बनता है ना। तो इसलिए ना मैंने थोड़ी सी पिस्ता की कतरन ली है, उन कतरन को मैं यहाँ पे पेड़े के ऊपर सेट करूँगी। तो सेट करने के बाद ना हमारे जो पेड़े का लुक है वो नॉर्मल नहीं रहेगा, एकदम बाज़ार जैसा लुक आएगा, क्योंकि टेस्ट तो बाज़ार जैसा आ ही गया है, बाज़ार से अच्छा ही आया है, हमने घर पे बनाया तो कोई मिलावट वाली बात भी नहीं है। पेड़ों को फटाफट से सर्व करें और बस झटपट से खुद खाएं, घर के बच्चों को दें, बड़ों को दें, सबको दें, और जो भी मेहमान आए उनको तो खास करके ज़रूर से दें और उनको बताएं ज़रूर कि ये पेड़े आपने खुद ने बनाए हैं, उनको विश्वास नहीं होगा। तो मुझे ज़रूर से ज़रूर से बताएं कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट आपके पेड़े बने। मेरे तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने थे, मैंने आपको वीडियो में बता ही दिया। And thanks for watching the video.